नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से Hindi Tricks and Masti में। मैं हूं कुमार चौधरी। आज इस वीडियो में हम लोग जानेंगे आभा कार्ड के बारे में। सबसे पहले जानेंगे आभा कार्ड आखिर में है क्या और इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं। इन सभी सवालों का जवाब आपको सरल भाषा में समझाने वाला हूं और साथ ही साथ आभा कार्ड से रिलेटेड और भी बहुत सारी महत्वपूर्ण जानकारी इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। तो वीडियो में अंत तक बने रहें जिससे आभा कार्ड को लेकर आपकी सारी कंफ्यूजन दूर हो सके। आइए सबसे पहले जानते हैं आभा कार्ड क्या है। आभा कार्ड एक हेल्थ आईडी कार्ड है जो हर नागरिक को ABDM यानी आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के अंतर्गत उपलब्ध कराया जाने वाला कार्ड है। आभा का full form Ayushman Bharat health account है। इस कार्ड में आपको चौदह अंकों की एक यूनिक नंबर मिलता है जिसे आभा आईडी या Ayushman Bharat health account number भी कह सकते हैं। इस कार्ड में व्यक्ति की स्वास्थ्य संबंधित सभी जानकारियां डिजिटल रूप से उपलब्ध रहेगी। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन 2022 के तहत अब सभी पात्रता रखने वाले नागरिकों की स्वास्थ्य संबंधित जानकारी डिजिटल माध्यम में रिकॉर्ड की जाएगी। जानकारी के लिए बता दें कि इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के जरिए लोगों की स्वास्थ्य संबंधित जानकारी डिजिटल माध्यम से सेव रहेगी। हालांकि ये सभी जानकारी नागरिकों की सहमति से ही रिकॉर्ड की जाएगी। लाभार्थियों को जो चौदह अंकों की हेल्थ आईडी प्रदान की जाएगी, ये एक तरह से उनके हेल्थ अकाउंट की ही तरह काम करेगी, जिसे मोबाइल ऐप के जरिए देखा भी जा सकेगा। इसका सबसे बड़ा लाभ यह है कि अब सभी पुरानी मेडिकल हिस्ट्री और रिपोर्ट डिजिटल माध्यम में संग्रहित रहेगी और उन्हें कभी भी एक्सेस किया जा सकेगा। लोगों को अब सालों पुरानी रिपोर्ट आदि सहेजने की आवश्यकता नहीं है। साथ ही यदि ये रिपोर्ट, रसीद या इलाज संबंधित पेपर वर्क खो भी जाते हैं तो इन्हें परेशान हो, नहीं होना होगा। दूसरे शब्दों में कहें तो इसका उद्देश्य आधुनिक डिजिटल स्वास्थ्य प्रणाली को स्थापित करना है। इस मिशन के अंतर्गत भारत में जितने भी अस्पताल, क्लिनिक, प्रयोगशाला, इमेजिंग केंद्र, फार्मेसी इत्यादि स्थित है, उन सभी को पंजीकृत करने का काम किया जाएगा। इससे सभी स्वास्थ्य संबंधित सुविधाओं को देश के डिजिटल स्वास्थ्य परिस्थिति तंत्र से जोड़ा जा सकेगा। दोस्तों, उम्मीद है यहाँ तक आप जान गए होंगे आभा कार्ड क्या है और इसे बनाने का क्या उद्देश्य है। आइए आगे जानते हैं आभा कार्ड के लाभ एवं विशेषताओं के बारे में।
दोस्तों, इस मिशन के माध्यम से बड़ी संख्या में लोग लाभान्वित होंगे और साथ ही मरीज के स्वास्थ्य संबंधित सेवा प्रदाताओं के संबंध में भी सटीक जानकारी उपलब्ध रहेगी। जैसे कि बहुत बार देखने में आता है कि मरीज अपने पुराने रिपोर्ट्स और जांच आदि संबंधित जानकारियों का ब्यौरा खो देते हैं या भूल जाते हैं। ऐसे में उनके समस्या के बारे में समझने के लिए कई बार आवश्यक होता है कि उनकी पूरी रिपोर्ट, मेडिकल हिस्ट्री भी होनी चाहिए, लेकिन उपलब्ध न होने से दिक्कत आ सकती है। ऐसी परिस्थिति में डिजिटल माध्यम में रखे गए रिकॉर्ड्स बहुत काम आएंगे। व्यक्ति कभी भी कहीं भी इन रिपोर्ट्स को एक्सेस कर सकता है, जिससे उनका इलाज करने वाले डॉक्टर व अन्य स्वास्थ्य कर्मियों के लिए बेहतर इलाज करना सुविधाजनक रहेगा। साथ ही इसका एक और फ़ायदा यह भी है कि बिना मरीज की सहमति से ये रिपोर्ट देखना संभव नहीं होगा, जिससे हर नागरिक को निजता का भी अधिकार मिलेगा। जानकारी प्राप्त करने के लिए क्लिनिक या हॉस्पिटल को आभा कार्ड या फिर ओटीपी की आवश्यकता होगी, जिसे व्यक्ति की सहमति पर ही देखा जा सकेगा। आभा कार्ड में व्यक्ति का ब्लड ग्रुप, समस्या, दवाई, रिपोर्ट तथा डॉक्टर से संबंधित अन्य सभी जानकारी दर्ज की जाएगी और आवश्यकता होने पर उपलब्ध होगी। दोस्तों, इस वीडियो को देखने के बाद आपको यह समझ में आ गया कि आभा कार्ड क्या है और इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं। और अगर आप अपने खुद की आभा कार्ड बनाना चाहते हैं तो इसे आप किन किन माध्यम से बना सकते हैं और कहां कहां से बनवा सकते हैं, इसकी एक डिटेल वीडियो जल्द ही अपलोड कर दूंगा। इस वीडियो को आप हमारे चैनल पर आकर भी देख सकते हैं या फिर लिंक भी ऊपर आई बटन पर मिल जाएगा, वहां से भी आप देख सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और अगर आप हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन बजा दें ताकि और भी नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। आभा कार्ड से रिलेटेड और भी कोई सवाल आपके मन में है तो आप हमें कमेंट करके बताएं। आपकी कमेंट का जवाब देना मेरी प्राथमिकता होगी। साथ ही वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो में। आपका दिन मंगलमय हो।